जिन लड़कियों में हार्मोन्स के इनबैलेंस के कारण सही टाइम पर बॉडी फिगर प्रॉपर शेप नहीं ले पाता है और उम्र के हिसाब से ब्रेस्ट डेवलपमेंट सही से नहीं हो पाता है, वो लड़कियां लाखों रुपए की प्लास्टिक सर्जरी जैसे ऑपरेशन की जगह सिर्फ पांच रुपए की घरेलू चीज से अपना फिगर अच्छा कर सकती हैं। लेकिन कैसे, आखिर क्या है वो घरेलू इलाज, आइए आज यही देखते हैं। नमस्ते दोस्तों, मैं सोनिया गोयल jaipurthepinkcity channel पर आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, ब्रेस्ट डेवलपमेंट का ये घरेलू इलाज मैंने अपनी आयुर्वेद की पढ़ाई में सीखा था और उसके बाद पिछले 10 साल में अपने क्लिनिक और कैंप्स में जब भी हमने ये इलाज मैच्योर गर्ल्स को बताया, हर बार इसके रिजल्ट बहुत ही शानदार मिले। ब्रेस्ट डेवलपमेंट के इस इलाज के लिए आपको चाहिए दाना मेथी। आपको छोटे दानों वाली दाना मेथी मिले तो वो यूज करें, बड़े दानों वाली मिले तो वो यूज करें। दाना मेथी के साइज या टाइप को लेकर किसी तरह का कोई झंझट इस नुस्खे में नहीं है। ये दाना मेथी आपको कितनी क्वांटिटी में लेनी है? ये आपको लेनी है खाना खाने वाली 4 चम्मच यानी करीब 20 ग्राम। दाना मेथी आपकी बॉडी में मौजूद फीमेल हार्मोन्स का फ्लो बहुत अच्छा कर देती है, इसलिए हार्मोन्स की गड़बड़ी से होने वाली सभी फीमेल प्रॉब्लम के लिए दाना मेथी वरदान होती है। अब इस दाना मेथी का क्या करना है? ये 4 चम्मच दाना मेथी आपको रात भर के लिए पानी में भिगो कर रखनी है, इसलिए मैं अब इसमें 1 गिलास पानी डाल रही हूँ और फिर मैं इसको ढककर रख दूंगी ताकि ये रात भर पानी में भीग सके। अगले दिन सुबह ये इस तरह फूल जाएगी, सॉफ्ट हो जाएगी। अब देखते हैं कि इसको यूज कैसे करना है। आपको इस दाना मेथी को दो तरह से यूज करना है। वो दोनों तरीके मैं आपको एक एक करके डिटेल में बता रही हूँ ताकि आपको पूरा प्रोसेस समझ में आ जाए, कोई कंफ्यूजन नहीं रहे। तो फ्रेंड्स, आपको करना ये है कि इस भीगी हुई दाना मेथी की 1 चम्मच आपको इस पानी में से निकालनी है और खूब अच्छी तरह चबा चबा कर खानी है। जो लोग इसका टेस्ट पसंद नहीं करते वो इसके साथ किशमिश मिक्स करके खा सकते हैं। 1 चम्मच भीगी हुई दाना मेथी खाने के बाद आपको ऊपर से 1 कप गर्म दूध पीना है। अगर आपको गाय का दूध मिल जाए तो बेस्ट है, क्योंकि गाय के दूध से फीमेल हार्मोन्स की प्रॉब्लम बहुत ही जल्दी ठीक होती है। लेकिन ये दाना मेथी आपको खानी कब है? ये आपको सुबह सुबह खाली पेट खानी है। सुबह सोकर उठने के बाद जब फ्रेश हो जाएं, उसके 5-7 मिनट बाद आप इसको खा लें। और बची हुई दाना मेथी का क्या करना है? बची हुई दाना मेथी को मिक्सी के जार में डालिए और जिस पानी में ये भिगोई थी ना, थोड़ा सा वो पानी भी मिक्सी के जार में डालिए और फिर इसको एकदम बारीक पीसकर स्मूथ पेस्ट बना लीजिए। अभी इसको पीसने के बाद मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखाती हूँ कि ये कैसा पेस्ट बनना चाहिए। ये देखिए, ये हमारी दाना मेथी पिस गई है। ऐसा गाढ़ा पेस्ट आपको बनाना है जैसा ये पेस्ट मेरे पास बनकर तैयार हुआ है। फिर इस पेस्ट का आपको क्या करना है? इस पेस्ट को आपको अपने दोनों ब्रेस्ट पर अप्लाई करना है। जैसे क्रीम लगाते हैं या फिर फेस पर फेस मास्क लगाकर पूरे फेस को कवर कर लेते हैं ना फेस मास्क से, वैसे ही अपने ब्रेस्ट पर आपको ये अच्छी तरह अप्लाई करके 15 मिनट के लिए छोड़ देना है। उसके बाद क्या करना है? उसके बाद आपको हल्के गर्म पानी से इसे धोकर साफ कर लेना है। और फिर एक काम और करना है, दाना मेथी का पेस्ट धोकर साफ करने के बाद आपको लेना है तिल का तेल।
एक चम्मच तिल का तेल लेकर आपको अपने एक ब्रेस्ट पर पाँच मिनट तक सर्कुलर मोशन में एकदम हल्के हाथ से मालिश करनी है, यानी अपने हाथ को एक ही डायरेक्शन में गोल गोल घुमाते हुए मालिश करनी है। जब तक कि ये पूरा एक चम्मच तेल आपके ब्रेस्ट की स्किन सोख ना ले, तब तक मालिश करनी है। इसी तरह एक चम्मच तिल के तेल से दूसरे ब्रेस्ट पर भी पाँच मिनट तक मालिश करनी है और फिर कपड़े पहन लेने हैं, यानी अब इसको धोना नहीं है। बस इतना छोटा सा, इतना आसान सा काम कीजिए और लाखों रुपए के ऑपरेशन की बजाय बहुत ही आसानी से घर पर ही अपने फिगर को सही आकार और सही शेप दीजिए।
आप इसे फॉलो कीजिए और मेरे इसी तरह के बहुत आसान घरेलू नुस्खे देखते रहने के लिए jaipurthepinkcity channel को सब्सक्राइब कीजिए।